हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप PCR डेटा को देख के OPTIONS में TRADE कर सकते हैं, यानी OPTIONS ट्रेडिंग में PCR हमें कैसे हेल्प करता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमें PCR कैसे हमें ट्रेडिंग में हेल्प करता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि PCR है क्या। तो सबसे पहले आपको NSE की वेबसाइट पे आना है, N S E India dot com option chain पे आप आ जाएंगे, ये फ्री में अवेलेबल रहता है। फिर यहाँ पे आपको बॉटम ऑफ द पेज में जाना है, आपको डायरेक्ट बॉटम में जाना है। बॉटम में जाएंगे तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, आपको इधर पुट देखने को मिलेगा और इधर आपको कॉल्स देखने को मिलेगा। कॉल साइड की तरफ अगर आप बात करें तो OI यहाँ पे है और नीचे में कितना ओपन इंटरेस्ट है ये चीज़ देखने को मिलेगा, इसको आपको नोट कर लेना है। फिर पुट साइड की तरफ जो भी OI है इसको आपको नोट कर लेना, ठीक है। अब क्या करते हैं, जो PCR हम लोग कैलकुलेट करते हैं उसमें क्या करते हैं, सबसे पहले पुट साइड की तरफ जो भी ओपन इंटरेस्ट है उसको रखते हैं, डिवाइडेड बाय कॉल साइड की तरफ जो भी ओपन इंटरेस्ट है उसको रखते हैं। जो भी डेटा आता है वही हमारा PCR कहलाता है। यानी PCR होता क्या, put call ratio. तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, PCR डेटा। अब हम इसका कैलकुलेशंस कैसे करते हैं, तो सबसे पहले पुट साइड की तरफ कितना ओपन इंटरेस्ट है उसको हम ऊपर रखते हैं। जैसे यहाँ पे one three four eight six three two, ये आपका पुट साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट है। कॉल साइड की तरफ कितना है, इधर आपको दिख रहा होगा two one zero nine eight seven six. इसको अगर आप डिवाइड करो तो ये आपका आता है 0.63 के करीब। तो PCR डेटा यहाँ पे हमारा क्या निकला, अगर हम यहाँ पे PCR की बात करें तो PCR हमारा निकला 0.63। अब PCR 0.63 आया, इसका मतलब क्या है, तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहूँगा। जो PCR का वैल्यू हमारा 0.63 आया, PCR आपका आता है 0 से 2 के रेंज के बीच में, इस इसके रेंज के बीच में आपका कुछ भी आ सकता है। जैसे आपका 0.3 आ सकता है, 0.5 आ सकता है, 1.2 आ सकता है, 1.6 आ सकता है, 1.7 आ सकता है, ऐसे ही कुछ भी आ सकता है। तो अलग-अलग रेंज का क्या मतलब है, 0.3 PCR का क्या मतलब है, 0.5 का क्या मतलब है, 1.2, 1.6 या 1.7 या फिर 0.63 PCR का क्या मतलब है। चलिए सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं, फिर वापस से हम आएंगे और PCR को थोड़ा और डिटेल तरीके से समझेंगे। सबसे पहले इसका जो अलग-अलग रेंज निकलता है, अलग-अलग जो डेटा आता है वो क्या हमें रिप्रेजेंट करता है, चलिए सबसे पहले हम उसको समझ लेते हैं। तो हम डेटा पे आएंगे, लेकिन उससे पहले PCR हमें डिनोट क्या करता है। PCR हमें बताता है कि मार्केट में कब ग्रीड पैदा हो रहा है और कब फियर पैदा हो रहा है, वो हमें आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। जब मार्केट में फियर हो रहा है तो उस टाइम पे आपको भी डरना, उस टाइम पे आपको बहादुर नहीं बनना है। जब मार्केट में ग्रीड आ रहा है तो उस टाइम पे आपको भी ग्रीडी बनना है और अपॉर्चुनिटी खोजना ट्रेड लेने का। और, और अगर हम क्लैरिटी से बात करें तो PCR डेटा आपको बताता है कब मार्केट आपका ओवरबॉट है और कब मार्केट आपका ओवरसोल्ड है। ये हमें ये नहीं बताता है कब आपको बाई करना, कब आपको सेल करना। ये हमें बता देता है कि कब मार्केट में आपके बायर्स बहुत ज़्यादा है और कब मार्केट में आपके सेलर्स बहुत ज़्यादा है, ये हमें इंडिकेट करता है। फिर वहाँ पे हम प्राइस एक्शन की मदद से एंट्री फाइंड कर सकते हैं। अगर आप PCR को ध्यान में रखते हुए प्राइस एक्शन की मदद लेंगे तो काफ़ी हद तक अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि जब मार्केट में सेलर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो उस टाइम पे आपको फर्दर सेल साइड की तरफ नहीं जाना, क्योंकि जब सेलर्स ज़्यादा है तो क्या करेंगे, सेलर्स लोग प्रॉफिट बुक करेंगे, और जब सेलर्स प्रॉफिट बुक करते हैं तो क्या करते हैं, बाई करके मार्केट से बाहर निकलते हैं, फिर उसके कारण से प्राइस ऊपर जाता है, और जब सेलर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो प्राइस भी आपका बहुत ज़्यादा नीचे चला जाता है, तो वहाँ पे बायर्स भी एक्टिव होते हैं। तो इसी तरीके से जब आपके बहुत ज़्यादा बायर्स आ जाते हैं तो वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होता है और प्राइस वहाँ से नीचे गिरता है। तो इसी तरीके से हम इन सबको समझते हुए अपने लिए ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। प्राइस एक्शन को समझते हुए सिर्फ PCR के बेसिस पे आप ट्रेडिंग डिसीजंस नहीं ले सकते हैं। ये जनरली आपको वही बताता है PCR पुट साइड की तरफ कितना ओपन इंटरेस्ट है, कॉल साइड की तरफ कितना ओपन इंटरेस्ट है on a given day, on a particular time, वही हम PCR का कैलकुलेशंस करते हैं। तो यहाँ पे हमने समझ लिया। अब हम डेटा पे आते हैं कि हमें डेटा क्या रिप्रेजेंट करता है। अगर हम डेटा की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका PCR का अलग-अलग डेटा है, इसका क्या मतलब है वो हम समझते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे PCR की बात करें, PCR आपका 1 है तो ये न्यूट्रल है, यानी यहाँ पे हमें ना ही कोई साइन मिलता है ना ही कोई हिंट मिलता है, यानी यहाँ पे बायर्स हावी है या सेलर्स हावी है उसका कुछ इंडिकेशंस यहाँ पे हमें नहीं मिलता है। लेकिन जब PCR आपका 1.4, 1.5, 1.6 इसके करीब आ जाता है तो हमें क्या दिखाता है कि मार्केट में एक्सेसिव बुलिश आ गया, मतलब बहुत ज़्यादा बुल साइड की तरफ ट्रेड बन गया, बहुत सारा पॉजिटिव साइड की तरफ ट्रेड बन गया। अब इसके बाद क्या होता है, यही वो पॉइंट रहता है जहां पे बायर्स लोग क्या करते हैं, अपना प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करते हैं, प्रॉफिट बुक करते हैं। एज अ रिजल्ट मार्केट थोड़ा बहुत निगेटिव मूव दिखाता है और ये मार्केट के लिए बेयरिश साइन होता है अगर PCR आपका 1.4 से 1.6 के करीब आ गया तो।
उसके अलावा अगर PCR यहाँ से और इंक्रीज कर रहा 1.75 से 1.8 या फिर 2 के करीब आ गया, तो यहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा ओवरबॉट हो जाता है। फिर मार्केट कभी भी काफ़ी तेज़ी से नीचे साइड की तरफ गिर सकता है और ये बहुत ज़्यादा बेयरिश साइन हमें इंडिकेट करता है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखना, जो ये डेटा मैं आपको बता रहा हूँ ये न्यूट्रल मार्केट के लिए है। अगर आपका बहुत ज़्यादा बेयरिश मार्केट है तो ये डेटा और भी अलग हो जाएगा और बहुत ज़्यादा बुलिश मार्केट है तो डेटा और भी अलग हो जाएगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले अगर PCR आपका 0.75, 0.7 ये सब के करीब आता है तो क्या होते हैं, यहाँ पे जो सेलर्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाते हैं और यही वो टाइम रहता है जहाँ पे सेलर्स क्या करते हैं, प्रॉफिट बुक करते हैं। और सेलर्स प्रॉफिट बुक कैसे करेंगे, वो बाई करके प्रॉफिट बुक करेंगे तो एज ए रिजल्ट थोड़े बहुत प्राइस यहाँ पे अपसाइड की तरफ जाता है और इसके कारण से प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे आ जाते हैं, तो थोड़े बहुत बायर्स भी एंट्री करते हुए दिख जाते हैं। इसलिए जब PCR आपका 0.75, 0.70 आ जाए तो ये मार्केट के लिए बुलिश साइन देता है। लेकिन PCR उसके बाद भी अगर आपका डिक्रीज ही कर रहा हो, 0.5 के करीब आ जाए, 0.6 के करीब आ जाए, तो ये सब हमें क्या बताता है कि मार्केट आपका बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड हो गया है। कभी भी मार्केट तेज़ी से अपना डायरेक्शन बदल के ऊपर साइड की तरफ जा सकता है और ये बहुत ही ज़्यादा बुलिश साइन देता है, एक्सट्रीमली बुलिश साइन होता है मार्केट के लिए। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया कि अलग-अलग डेटा का क्या मतलब है। लेकिन अगर आपका एक्सट्रीमली बुलिश मार्केट है, जैसा कि कोविड के बाद हुआ था जब मार्केट आपका 7500 तक गिरा था और वहां से ऑल द वे 12,000 टू 13,000 के लेवल तक सिंगल वैली में अपसाइड मूव दिखाया था, उस टाइम पे क्या था, उस टाइम पे आपका जो PCR था 1.2, 1 के करीब, ये आपका क्या काउंट होता था, ये आपका ओवरसोल्ड काउंट हो जाता था। यानी ये वाला जो डेटा है वो यहीं पे आ जाता था, यहीं पे ओवरसोल्ड काउंट हो जाता था और यहीं से बायर्स फिर से एंट्री कर लेते थे। और 1.5 की बात करें या 1.4 की बात करें तो ये डेटा न्यूट्रल काउंट होता था, यानी यहाँ पे बायर्स और सेलर्स के बीच में अच्छा खासा तालमेल बना हुआ ऐसा काउंट होता था। लेकिन जब आपका एक्सट्रीमली बियरिश मार्केट आता है तो 1 के करीब आते आते या फिर 1.2 के करीब आते आते ये क्या हो जाता है, ओवरबॉट हमें यहीं पे कहलाना शुरू हो जाता है और यहीं से सेलर्स हावी हो जाते हैं। कभी भी आपका PCR बियरिश मार्केट में 1.5 या 1.6 के करीब वेयर केस में आपको जाता हुआ दिखेगा जब बियरिश मार्केट फेज चल रहा है, तो 1.2 के बाद ही आपका डेटा गिरना शुरू हो जाता है। और ये सब आपका क्या कहलाता है, ये सब आपका न्यूट्रल डेटा कहलाता है। और 1.0.3 या फिर 0.4 के करीब ये आपका ओवरसोल्ड कहलाता है। तो अलग-अलग मार्केट में डेटा चेंज होते रहता है। अब आपको ये नहीं समझना है कि सर आपने ये बता दिया ऐसा मार्केट रिएक्ट नहीं कर रहा। ये आपका जनरल मार्केट में मैंने आपको बताया, बियरिश मार्केट बुलिश मार्केट के लिए डेटा थोड़े बहुत चेंजेस होते रहते हैं, टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलता है। ये चीज़ आपको यहाँ पे समझना है। तो चलिए वापस से हम ऑप्शन चेन पे चलते हैं और उसको हम थोड़ा और डिटेल से स्टडी करते हैं कि वो हमें ऑप्शंस ट्रेडिंग में कैसे हेल्प करेगा। तो यहाँ पे हम वापस से ऑप्शन चेन पे आ गए। अब हमने आपको PCR में क्या बताया था, PCR मैंने आपको बताया था कि क्या होता है, पुट साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट रहता है डिवाइडेड बाय कॉल साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट रहता है। तो अब ओपन इंटरेस्ट हमें क्या डिनोट करता है, जो पुट साइड की तरफ जो भी कुछ रहता है हम उसको क्या काउंट करते हैं, पुट राइटर्स काउंट करते हैं। यानी यहाँ पे आप इसको इस तरीके से समझ लेते हैं कि हम क्या फाइंड कर रहे हैं कि पुट राइटर्स का क्वांटिटी कितना है वो फाइंड कर रहे हैं और कॉल राइटर्स का क्वांटिटी कितना है वो यहाँ पे हम फाइंड कर रहे हैं। और उसके बेसिस पे हम क्या पता करते हैं कि कब मार्केट आपका क्या है ओवर बॉट है और कब मार्केट आपका ओवर सोल्ड है। इसके बेसिस पे हमें ये पता चल जाता है। और जब हमें ये पता चल जाता है तो हम इसके बेसिस पे ऑप्शंस ट्रेड भी ले सकते हैं। अब इसके बेसिस पे हम ऑप्शंस ट्रेड कैसे ले सकते हैं, मैं आपको आज का एग्जांपल बता रहा हूँ, नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर 2022 का एग्जांपल मैं बता रहा हूँ। अभी जो हमने PCR कैलकुलेट किया था कितना आया था, 0.63 के करीब आया था। तो मॉर्निंग में और ज़्यादा कम था, ये आपका 0.6 के करीब था। अब यहाँ पे क्या हुआ, अगर आपका PCR बहुत ज़्यादा कम हो, मतलब क्या है कि यहाँ पे कॉल राइटर्स का क्वांटिटी बहुत ज़्यादा, यानी जो लोग सेल करें जिनका व्यू निगेटिव है उनका क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे और आप समझ सकते हैं कि पुट राइटर्स का व्यू क्या होता है, अपसाइड की तरफ व्यू होता है, कॉल राइटर्स का व्यू निगेटिव साइड की तरफ होता है। यानी जब PCR आपका 1 से कम आ रहा है दैट मीन्स टू इनका क्वांटिटी ज़्यादा है, और जब 1 से ज़्यादा आ रहा है that means to put writers का क्वांटिटी ज़्यादा है, यानी जो लोग ऊपर साइड की तरफ जाने के बारे में सोच रहे हैं उनका क्वांटिटी ज़्यादा है। लेकिन अभी जो लोग नीचे साइड की तरफ जाने के बारे में सोच रहे हैं उनका क्वांटिटी ज़्यादा है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जब PCR आपका बताया था 0.6 पे आ जाता है, मतलब ये स्लाइटली ओवर सोल्ड हो जाता है, तो यहाँ पे लोग प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट करेंगे। और इसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे कर सकते हैं, हमें प्राइस एक्शन की मदद लेना पड़ेगा। यानी यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, कोई एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल या फिर सपोर्ट लेवल करीब प्राइस आता है, तब हम इसके बेसिस पे थोड़ा बहुत ट्रेड ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक सपोर्ट लेवल हमने ड्रॉ कर लिया और आज का एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मार्केट थोड़ा सा निगेटिव था और यहाँ पे इसने लगभग आपका 17,500 करीब एक सपोर्ट लेवल था, तो प्राइस नीचे आया, PCR एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड था, यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाना स्टार्ट हो गया। तो जैसे ही ऊपर जाना स्टार्ट हो गया, हमने देखा PCR बहुत कम है, तो हम इसके करीब अपना बाय पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे। पहले नहीं करेंगे, जब ये ऊपर जाना स्टार्ट कर देगा, यानी जब वो अपना ट्रेंड चेंज करना स्टार्ट कर देगा, हमें हिंट मिल जाएगा कि प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा है, फिर हम बाई करेंगे और इस अपसाइड मूव से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। और इसके बाद आज का दिन के बात कर ले तो ये आपका ऑल द वे 17,500 से 17,600 और 17,650 के करीब तक गया था। यानी हम इस अपसाइड मूव से इस तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं। ये डायरेक्टली आपको नहीं बताता, इसके बाद आपको प्राइस एक्शन का हेल्प लेना पड़ेगा, तभी आप ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। सिमिलरली अगर आपका PCR 1.5 के करीब आ जाए या फिर 1.6 के करीब आ जाए, इसके बाद कोई हमें इस तरह का रेजिस्टेंस लेवल मिलता है, रेजिस्टेंस लेवल को टच किया, यहाँ से प्राइस आपका वापस नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और फिर यहाँ से हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो इस तरीके से आप PCR को यूज करके फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर सकते हैं और OPTIONS में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप PCR डेटा को यूज करके OPTIONS में ट्रेडिंग कर सकते हैं। ये बस आपको मार्केट को ओवरबॉट कब है, ओवरसोल्ड कब है, ये आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। अगर आपको OPTIONS ट्रेडिंग के बारे में और डिटेल से स्टडी करना है तो हमने इसके ऊपर पूरा एक डिटेल्ड कोर्स बनाया जहां पे हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ वहां पे हमने कवर किया है। OPTIONS के बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक अगर आपको सीखना है तो हमारा कोर्स इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा mobile app equity2commodity download करना होगा प्ले स्टोर से, जो हमारा यूट्यूब चैनल का नाम है उसी नाम से आप प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे आपको हमारा मोबाइल ऐप मिल जाएगा, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहां पे जाके आप हमारा कोर्स देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आता है तो उसके लिए आप इनरोल भी कर सकते हैं। और कोर्स देखने के बाद आप फ्यूचर OPTIONS में एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर की तरह काम कर सकते हैं। अपना ट्रेडिंग डिसीजंस आप खुद से ले सकते हैं, किसी और की हेल्प की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। इस तरीके से हमने कोर्स डिजाइन किया है। तो एक बार आप हमारा ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, अगर आपको पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया है कि PCR के बेसिस पे आप कैसे ट्रेड ले सकते हैं, कैसे ये ट्रेडिंग डिसीजंस में हमें हेल्प करता है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। So that's all friends, channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन भी जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।